जाहें दोस्तों स्वागत एक बाफ हैसे आज दुनबर की तमाम बड़ी ख़वरों में पहली अपडेट में जानेंगे बारिज से मची तबाही, पधान मंत्री मोदी ने मंत्रियों से ली जानकारी, राहुल गांदी ने कौंग्रेस कारिकरताओं से की मदद की अपील, तो अ माराष्ट कौंग्रेस के नेताओं की दिल्ली में बड़ी बैठक राहुल गांदी भी रहे मौजूदा, तो वहीं उद्दव गुट ने BDP पर साधाने साना, कहा लूट के माल से अपना धर क्यों भर रही BDP, तो वहीं UCC को लेकर होने वाली बैठक में कौंग्रेस को ना ब दरसल दोस्तों आपको बता देए कि पूरे देश में मानसूल सक्रीय हो गया है इस दवराना बहारी बारिज के कारना जहां देश के पाहाड़ी इलाकों में लेंड स्लाइड हो रहा है तो वहीं मैदानी इलाकों में बार जैसी स्थिति उत्पन हो गई है इस बीचा प्रदान मंत्री नरें रमोदी ने देश के कुछ इस्सों में अत्यदिक बारिश से बिगड़े हालात का जाए जालिया उन्होंने इस बारे में वरिष्ट मंत्रि के मुख्य मंत्रियों से भी संपर किया है इसे बीचा कॉंग्रिश नेता राहुल गांदी ने भी उत्राखंड हिमाचल पदे सोरा अन्य राज्यों में भारी बारिशा भूई स्केलन के कारणा जानमाल के नुक्सान पर दुख जताया है उन्होंने कहा कि वे लोगों की मौ करने की अपील की है अवली बलेखावाद दिल्ली में बारिश के बाद बाल का खत्रा व्यास नदी ने अपनायार रौदर रूपा केंद्र से राष्टिया पदा गोसित करने की की गई मांग दरसल दोस्तों आपको बता दे के अलग-अलग इस्तों में जोड़दार हो रही है बारिश के बाद राष्टिया आपदा गोसित करने की मांग उठाई है साथ ही उन्होंने लोगों से भी एहतियात बरतने की अपील की है तो वहीं देश की राष्टानी डिल्ली में बारिश लगाता जारी है इस वीच यमना नदी का जलिस तरह वार्निंग लेवल है इस वीच दिल्ली के मुख्यमंतरी अरविंद केजिरवान ने गोस्तना की है कि यमना के 206 मीटर के निसान को छूने परा नदी के आसपास के निचले इलाकों से लोगों को निकालने का काम सुरू किया जाएगा और इबड़ी खवारी यूपी में भी भारी बारिश के च 17 लोगों की जान चली गई तो वहीं पानी में डूबने से बारा और अत्वरस्टी से पांच लोगों की मौत हो गई उदर कॉंग्रेस मासर्ची प्रिंका गांदी ने बारिश से लोगों की मौत पर ट्विट कर कहा के माचल प्रदेश में भारी बारिश और भुईस खलन के चलते कई लोगों की म्रत्यूं की दुखत ख़वर मिली है सभी सोक संतप्त परिवारों के प्रते मेरी गहरी संबिदनाए हैं आप अदा की इस मुश्किल घड़ी में हम सब एक जुठ हैं मैं सभी बहन भाईयों के सकुसल और सुरक्षित होने के लिए इस वर से और निताओं से मैं अपील करती हूं कि आपदा ग्रस्त जगयों पर लोगों की हर संबब मदद करें और राहत बचावकार्यों में सयोग करें अली बड़ी खवर ग्रह मंत्री अमित्षा ने पंजाव और हमाचल के मुख्य मंत्रियों से बारिश से नुक्सान का लिया अप और हमाचल प्रदेश के मुख्य मंत्रियों से बात की है और भारी बारी से हुए नुक्सान का अपडेट लिया है उन्होंने दोनों राज्यों को हर संबब मदद देने का आस्वासन दिया है अवली बड़ी खवर केंद्र मंत्री नितिन गटकरी ने की आपात बैठा का बा की स्थिती और राश्टेर राजमार्गों पर इसके प्रभाव की समिक्षा की सड़क परिवन और राजमार्ग सचेवा एने चाई के अध्यचा डीजी रोड और अन्य अधिकारियों की मौझुद्गी वाली इस बैठक में उन्होंने अधिकारियों को प्रभावित राजम की मरमत और रखरखाव को प्राचमिक्ता देने के सक्त निर्देश दिये हैं और इबड़े खवाद 2024 में बीडेपी को हराने के लिए विपक्षी एकना में सबसे बड़ा रोड़ा बन रहे कॉंग्रेश नेता राहुल गांदी दरसल दोस्तों आपको बता दें कि भाजपा और केंद्र की नरेंद्रमोधी सरकार का विरोध करने वाली 15 विपक्षी पार्टियों को पटना में एकटा हुए मुश्किल से एक सब्ता ही हुआ था केंद्र मैं से सरत पवार के नित्रत वाली राष्टवादी कॉंग्रेस पार्टी यानि NCP दो जुलाई को तूट गई नाराज थे कि सरत पवार और उनकी बेटी सुप्रिया सुले तेई जुन को विपक्षी नेताओं की बैठक में भाग लेने के लिए पटना गए थे यहाँ पर कॉंग्रेस नेता राहुल गांदी भी मौजूद थे आजीत पवार और अजीत पवार के समठाक राहुल के चेरे के रूप में पेश करने को लेकर आपती जताई है इनमें सरत पवार भी सामिल है इसके लाबा ममता बनाजी और अखले सियादव जैसे नेता राहुल गांदी के नित्रत्वा और कौसल को लेकर उन पर निसना साथ चुके हैं 2020 में सरत पवार ने एक साथ चातकार मे कहा था कि राहुल गांदी के नित्रत्व में कुछ समस्य आए थी और उनमें निरंतरता की कमी है हाली में जब राहुल गांदी और कॉंग्रिस ने आडानी समून पर लगे आरूपों की सयूप्त संसद्य समिटी से जाँच की मांग की थी तो सरत पवार ने कहा कि उनकी मा उन्होंने उनका नाम लिए भिना कहा कि अगर कोई कुछ नहीं करता और आदे समय विदेश्ट में रहता है तो कोई राजनीती कैसे करेगा राजनीती के लिए निरंतर प्रियास होना चाहिए हाली में जब समाजवादी पार्टी के प्रमुखा अखले सियादव को को भुलाने की बात की लेकिन निजी तोर पर कई विपाक्षी नेता राहुल गांदी को एक जुट विपाक्ष के चेरे के रूप में फेस करने से सावधानी बरत्ते देखे उन्हें डर है कि प्रधानमंत्री मोदी और राहुल गांदी के बीचा मुकाबले में वो दूसरे अन्हेताओं का डावा है कि पिछले कुछ महीदों में राहुल गांदी की पोस्ट पर प्रतकिरियां PM मोदी के मुकावले ज़्रा रही है, बता दें कि राहुल गांदी को संसतकी सदरसता से आयोग बिघोशित कर दिया गया है लोगसवा चिनाब से पहले उन्हें कोई राहत मिलने की संभावना नहीं है लोगसवा चिनाबों से पहले कोई राहत ना मिलना उन्हें पधान मंत्री बनने की दोड से बाहर कर देगा आपको बता दें कि ऐसे समय में जब चिनावर नजदिक हैं और विपक्ष एक होने की बात कर रहा है ऐसे में कॉंग्रेस राहूल गांदी का पधान मंत्री मोदी से मुकावला करवाना चाती है ऐसे में विपक्ष जरूर सोचेगा और राहूल गांदी के पक्ष में चीज़े सबसे ज़्यादा चर्चाओं में हैं कई विपक्षी जला खुल कर इसके विरोध में उतर आये हैं UCC को लागू ना होने देने के लिए देश में तमाम बैठकें भी हो रही हैं इसी क्रम में CPM केरल के कोजिकोड में एक सेमिनार करने जा रहा है इसमें इंडियन यूनियन म बीचा पड़ी फूट सब के सामने आ जाएगी और बीजेपी को इसका फाइदा होगा इसके साथ ही उन्होंने कहा कि अगर अन्य मुस्लिम संगठना कारिक्रम में सामिल होना चाहते हैं तो ये उनकी मर्जी है लेकिन हमा कॉंग्रेस के बिना सेमिनार में सामिल नहीं हो सकत अब बड़ी ख़वर अर्बिंद केजरवाल ने जनता से कर दिया बड़ा वादा बोले यदी हरियाना में बनी आमादमी पार्टी की सरकारा तो लोगों को देंगे फिरी बिजली दरसल दोस्तों आपको बता दें कि डिली के मुख्यमंतरी अर्बिंद केजरवाल ने हरिया पार्टी जनता पार्टी सासित राजी का नाम बताओ जहां पर 24 गंटे बिजली आती हो अगर आप कॉंग्रेस ओरा बीजेपी में से किसी को भी बोड देंगे तो केवल बिजली कटोती होगी और ये बिजली इतनी महंगी कर देंगे कि आपकी पूरी बचता बिजली के भुक की सूरात करते वे हरियाना की बीजेपी सरकार को निसाने पर ले लिया उन्होंने कहा कि हरियाना में बिजली की गंभीर समस्या है यहां पर गंटों तक बिजली की कट लगती है यहां पर बिजली बहुत कमाती है लेकिन लोगों को मनमाने बिजली के बिल जरूर भेजे जा हरियाना के लोगों से कहा कि मैं खुद इसी प्रदेश का रहने वाला हूँ अगर विदाम सबाच चुनाम में आपने आमादबी पार्टी सरकार बनाई तो हम आपको ना केवला 2400 गंटे बिजली फिरी देंगे बलकि मुफ्त में ये सुविदा दिली और पंजाब की तरह यहां के लोगों को भी मुहिया कराएंगे और यूबले ख़बर उद्दव गुट में बीजेपी पर बोला जबजस्थ हमला कहा लूट के माल से अपना घर क्यों भर रही बीजेपी दरसल दोस्तों आपको बता दें कि उद्दव गुट ने सामना में लिखा कि कॉंग्रेस मतलब लूट की दुकान और जूट का बाजार ऐसा जोड़दार हमला पदान मंतरी मोदी ने राजिस्थान में कारकरम में बोलते वे किया था उद्दव गुट ने कहा कि उनका ऐसा बोलना आम बात है पदान मंतरी को सही माइने में अपनी पार्टी के बारे में बोलना था लेकिन भूल से उनके मूझ से कॉंग्रेस का नाम आ गया कॉंग्रेस सत्वा अन्य राज नितिक दला लूट की दुकान होंगे तो भाजपा लूट का माल खरीद करा अपना घर क्यों भर रही है आपको बता दें कि उद्दव गुट ने कहा कि इसका खुलासा पदान मंतरी को करना चाहिए मूलत है भाजपा ही अब राष्टे चोर बाजार हो गई है चोरी का लूट का माल खरीदने वाली पार्टी के तौर पर अब भाजपा बदनाम हो गई है आपको बता दें कि सिफसे ना पार्टी और उसका चुनाब चिन्ना एक ना सिंद्यों को दिये जाने के खिलाब उद्दव ठाकरे ने अपनी याचिका में चुनावायोग का फैसला रद करने की मांग की है उद्दव का कहना है कि विधायक दल में हुई तूट को पार्टी की तूट कहना गलत है चीफ जस्टिस ने कहा कि सुप्रीम कोटा 31 जुलाई को इस मामले में फिर से सुनवाई करेगा ये थी अब तक की बहुत बड़ी ख़वरें रोजाना की ताजा ख़वरों को जानने और हमसे जुड़ने के लिए चैनल को लाल बटन दबाकर सब्सक्राइब करें और घंटी बटन भी दवा दें जल्दी मिलते हैं बड़ी अपडेट के साथ तब तक किने जैहिन जै भारत